हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये देखते हैं कि अगर एक rod रोटेट कर रही है अबाउट वन एंड, तो उसमें टेंशन किस तरीके से वेरी करती है with length, variation of tension in a rotating rod. Okay, इसको दो मेथड से सॉल्व करते हैं। देखिए, फर्स्ट मेथड में हम Center of mass का मेथड यूज़ करते हैं। उसके लिए सपोज़ मैं यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर कैलकुलेट करना चाहता हूँ कि टेंशन क्या होगा। ये x इक्वल टू ज़ीरो ले रहे हैं जिसके अबाउट ये रोटेट कर रहा है, और दूसरा end x equal to L है। तो यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर अगर हम देखें तो हम rod के अगर इस वाले पार्ट को कंसीडर करें जो x माइनस एल लेंथ का पार्ट है, तो इस पार्ट के लिए आप क्लियरली देख सकते हैं कि rod का ये पार्ट इसके रोटेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन होगा। जो बचा हुआ पार्ट है, लेफ्ट वाला पार्ट, ये इस राइट वाले पार्ट पर एक टेंशन फोर्स लगा रहा होगा। जैसे आप लोगों को याद होगा लॉज ऑफ मोशन में हम लोग हैवी रोप में टेंशन निकालते थे तो वहाँ से ब्रेक कर दिया करते थे रोप को, और फिर दोनों पार्ट एक दूसरे पर अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाते थे। अब ये जो बचा हुआ पार्ट है इसका मास कितना हो जाएगा, lambda into L minus x बोल सकते हैं, where lambda is mass per unit length, lambda can be written as M by L. तो इसकी लेंथ एल माइनस एक्स है तो इसका मास हो जाएगा lambda into L minus x. ये टेंशन टी इसके सेंटर को सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा होगा। आपको पता है कि सारे सारे फोर्सेस को हम कहाँ शिफ्ट कर सकते हैं, सेंटर पे शिफ्ट कर सकते हैं। तो अगर ये देखें कि इसका सेंटर कितने डिस्टेंस पर रोटेट कर रहा है, तो ये डिस्टेंस आपका कितना आ जाएगा, ये distance x plus L minus x divided by two आ जाएगा, which is equal to L plus x divided by two. तो ये रेडियस हो गई जिस रेडियस में ये पार्ट रोटेट कर रहा होगा। तो लॉज ऑफ मोशन से अगर हम देखना चाहें तो सेंट्रीपिटल फोर्स टेंशन प्रोवाइड कर रहा होगा, और ये कितने के बराबर होना चाहिए, mass of this M. M कितना हो गया आपके पास, lambda into L minus x into radius R, which is equal to L plus x divided by two into omega square. इससे आपके पास टेंशन कितना आ जाता है, लैम्डा की वैल्यू अगर हम एम बाई एल पुट कर दें तो एम बाई टू एल यहाँ पर आ जाता है, into L square minus x square omega square. ये आपके पास टेंशन बन जाता है as a function of x. आप देख सकते हैं at x equal to zero अगर आप इसमें पुट करते हैं तो एक्स इक्वल टू ज़ीरो पर टेंशन जो है वो मैक्सिमम होगा, और ये मैक्सिमम टेंशन कितना होगा, M L omega square by two.
आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि इसका पूरे का पूरा Center of mass कहाँ पर है, एल बाई टू रेडियस में रोटेट कर रहा होगा और M R omega square direct लिख दें पूरे rod के लिए तो डायरेक्ट टेंशन आ जाता। और at x equal to L अगर आप देखेंगे दूसरे एंड पर तो टेंशन जो है मिनिमम होगा और कितना होगा वो जीरो के बराबर आ जाएगा x equal to L put करने पर। इस तरीके से टेंशन वेरी कर रहा होगा। दूसरा इसका मेथड ये है सॉल्व करने के लिए कि अगर हम यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर एक स्मॉल एलिमेंट कंसीडर कर लें, जैसे एलिमेंट डी एक्स, और इस डी एक्स एलिमेंट के लिए देखें तो इस डी एक्स एलिमेंट का जो मास है वो लैम्डा इंटू डी एक्स हो जाएगा। यहाँ पर अगर हम मान लें कि इस पॉइंट पर टेंशन टी है जो हम कैलकुलेट करना चाहते हैं और दूसरे एंड पर tension T plus D T है, टेंशन का वेरिएशन है, तो ऐसे केस में इसको ये एक्स रेडियस में रोटेट कर रहा होगा तो सेंट्रीपिटल फोर्स कितना लगेगा इस पर, सेंटर की तरफ फोर्स लगेगा T minus T plus D T, that will be equal to D M और x into omega square M R omega square. यहाँ से आप देख सकते हैं कि minus D T is equal to कितना आ जाता है, D M is lambda into D x, that is M by L into D x, तो M by L omega square x D x, ये आपके पास इक्वेशन बन रही है। आप देख सकते हैं एक्स वेरी करने के नेगेटिव साइन आने का मतलब यहाँ पर क्या है कि जैसे जैसे एक्स इंक्रीज हो रहा है टेंशन डिक्रीज हो रहा होगा, एक्स इंक्रीज होने के साथ टेंशन डिक्रीज हो रहा है, ये हम लोगों ने पहले भी देखा केस वन में भी। अब यहाँ पर अगर हम इसको इंटीग्रेट कर दें तो हमें पता है कि t equal to x equal to L पर टेंशन ज़ीरो होना चाहिए, बिकॉज वहाँ पर कोई पार्ट नहीं है जिसको रोटेशन प्रोवाइड किया जाए। तो यहाँ पर हमें ये देखना पड़ेगा कि एक्स इक्वल टू एल पर टेंशन ज़ीरो लेना पड़ेगा यहाँ पर, वरना हम इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। और किसी जनरल एक्स पर टेंशन अगर टी हो जाता है तो इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। ये हमारे पास यहाँ से कितना आ जाता है, minus T is equal to M by L omega square x square minus L square divided by two आ जाएगा। और आप देख सकते हैं कि अगर टी को ले लें उधर नेगेटिव साइन ले जाएं तो वही फंक्शन आ गया हमारे पास M by two L omega square L square minus x square. तो ये भी एक मेथड है T as a function of x calculate करने के लिए, इस तरीके से भी सॉल्व किया जा सकता है। अगर हम इसका ग्राफ बनाना चाहें तो ग्राफ बनाने के लिए आपको ये तो पता ही है कि एक्स इक्वल टू ज़ीरो और एक्स इक्वल टू एल पर टेंशन की वैल्यू क्या क्या है। अगर हम इसका स्लोप देखें d T by d x as a function of x, इसका स्लोप देखें किस तरीके से आना चाहिए ग्राफ का। फॉर ग्राफ मैं आपको बता रहा हूँ, ग्राफ के लिए आप लोग अगर स्लोप देखें तो d T by d x will be equal to M by two L into omega square तो आएगा ही, और ये बेसिकली कितना हो जाएगा, माइनस टू एक्स आ जाएगा, एल स्क्वायर तो कांस्टेंट है उसका जीरो हो जाएगा। तो आप कह सकते हैं कि d T by d t basically क्या आ रहा है, d T by d x proportional to minus x आ रहा है। प्रोपोर्शनल टू माइनस एक्स आने का मतलब ये है कि स्लोप एक्स बढ़ने के साथ साथ बढ़ रहा होगा और नेगेटिव रहेगा। तो अगर एक्स इंक्रीज होगा तो स्लोप भी इंक्रीज होगा, और स्लोप नेगेटिव है, ये दो चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पर क्लियर सी बात यह है, इसका अगर आप ग्राफ बनाएंगे t as a function of x, तो t as a function of x में x इक्वल टू ज़ीरो पर स्लोप क्या आ जाएगा, x इक्वल टू ज़ीरो पर स्लोप ज़ीरो आना चाहिए, तो स्लोप ज़ीरो होगा और इसके बाद ये स्लोप x के साथ बढ़ता जा रहा है और पूरे में नेगेटिव रह रहा है, तो इस तरह का आपके पास ग्राफ बन जाएगा। T इक्वल टू ज़ीरो पर स्लोप, x इक्वल टू ज़ीरो पर slope zero and this keeps on increasing और x इक्वल टू एल पर आकर ये स्लोप मैक्सिमम होगा। ओके, ये आपका tension as a function of x का ग्राफ बन जाता है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को दोनों सिचुएशन समझ में आ गई होंगी, दोनों केसेस समझ में आ गए होंगे, किस तरीके से हम इसको Center of mass के कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हैं और सर्कुलर मोशन के डायरेक्ट कॉन्सेप्ट से भी किया जा सकता है। ओके, एंजॉय योर डे।